हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो, आज की जो रीडिंग है ये हम एक चैनल मैसेज पे रीडिंग करेंगे। आज का जो टॉपिक है, मैं अचानक बैठी हुई थी, सो अचानक से मेरे माइंड में मतलब ये चैनल हो रहा था कि आ, UNKA DIL NAHI LAGTA AAPKE BINA, ठीक है। सो, ऐसे मुझे महसूस हुआ कि मेरे बहुत सारे, मैं आप लोगों के कमेंट्स ही पढ़ रही थी, अचानक से ऐसा लगा कि आ, मेरा भी दिल नहीं लगता तुम्हारे बिना, ये चैनल हो रहा था मैसेज मुझे। सो मैंने सोचा कि चलो रीडिंग करते हैं, शायद किसी के लिए है जो बहुत ज़्यादा परेशान है अपनी सिचुएशन में, रो रहा है, उसके लिए है ये रीडिंग, ठीक है, शायद उसके लिए ये मैसेज है। क्योंकि जब मैं जो है मैसेजेस पढ़ रही थी, आप सबके कमेंट्स पढ़ रही थी, उसी वक्त मुझे ये एहसास हुआ कि शायद आपके पर्सन भी आपसे यही कहना चाहते हैं कि उनका भी दिल नहीं लगता आपके बिना, ठीक है। सो देखते हैं पहले कि क्या कुछ है रिलेशनशिप में, ठीक है, यानी कि क्या कुछ कहने का मतलब ये है कि अभी आपके रिलेशनशिप का स्टेटस देखेंगे हम, ठीक, उसके बाद उनकी फीलिंग्स को देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि आ, क्या है, UNKA DIL LAGTA है नहीं लगता है, क्या है, है ना। क्योंकि चैनल हुआ है मैसेज तो कुछ ना कुछ स्पेशल तो ज़रूर है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं रीडिंग को। सो, और हाँ, मैं बता दूँ आपको कि मेरी तबीयत ठीक है अभी, ठीक है। सो आप लोग टेंशन ना लो, आप लोग का प्यार, आप लोग का आशीर्वाद है जिसकी वजह से मैं इतनी जल्दी ठीक हो जाती हूँ। और इसी तरह अपना प्यार, अपना आशीर्वाद मुझ पे बनाए रखिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के साथ। मैं आप लोगों के इसी पॉजिटिव वाइब्स के कारण से मैं कितनी भी बीमार रहूँ, लेकिन मैं रीडिंग करना नहीं छोड़ती, मैं वीडियो अपलोड करना नहीं छोड़ती, बस इसी कारण से आप लोगों का ये जो प्यार मैं देखती हूँ, मतलब मेरा दिल क्या कहें, दिल को इतना सुकून मिलता है आप लोगों की। बहुत सारे लोगों ने मैसेज किया व्हाट्सएप पे, मैम कैसी हैं, ठीक हैं, आपकी तबीयत ठीक है कि नहीं। सो एक होता है कि हाँ मेरी फैमिली है ये। <laughs> तो चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं आज की। देखते हैं कि आपके पर्सन और आपके बीच के रिलेशनशिप का स्टेटस देखते हैं, उसके बाद हम देखेंगे कि क्या वो मतलब जो मुझे मैसेज चैनल हो रहा था कि UNKA DIL NAHI LAGTA, सो क्या ये आ, है, क्या कुछ है, मतलब कि क्या कुछ कहना चाहते हैं, क्यों दिल नहीं लगता, या फिर आ, आपकी आपकी प्रॉब्लम्स को वो समझ रहे हैं, आप आप इतने परेशान हो उसको समझ रहे हैं, ठीक है। सो चलो देखते हैं, प्लीज़ गाइड मी।
ओके, टेन ऑफ कप्स का कार्ड है। चलो please guide me. Two of swords, hmm okay, please guide me. Okay, the lovers, please guide me, please guide me. Eight of wands, okay, please please guide me. Knight of pentacles, okay. So चलो देखते हैं, बॉटम ऑफ द डेक है एस ऑफ कप्स। हम्म तो यहाँ पे आ, मैं रख रही हूँ डेक को क्योंकि और ज़रूरत पड़ी तो और मैं कार्ड्स निकालूंगी। तो यहाँ पे जो कार्ड्स की एनर्जी है इसके अनुसार आ, मुझे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर और आपके बीच के रिलेशनशिप का स्टेटस अभी देखो, दोनों ही एक दूसरे से प्यार करते हो, दोनों ही एक दूसरे से जुड़े हो, दोनों को ही यहाँ सोलमेट कनेक्शन फील होता है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, एक सपना देखा गया था कि हम दोनों की फैमिली होगी, दोनों ने साथ में देखा था शादी करेंगे, बच्चे होंगे, घर होगा छोटा सा, एक हैप्पी फैमिली का सपना था आपका, ठीक है। उनके साथ मतलब आपने हर एक वो सपना देख लिया आफ्टर मैरिज, है ना। आपने सपने बहुत सजाए थे मैरिज के इस पर्सन के साथ, और इस पर्सन ने भी आपके साथ सपने सजाए थे। दोनों ने ही सपने एक दूसरे के लिए देखे, बहुत ही अच्छे सपने देखे और लगा कि हाँ ये सपने पूरे भी होंगे, ठीक। लेकिन आ, किसी कारणवश अभी आप लोग नो कांटेक्ट में हो और बात भी करना चाहते हो, मुझे लगता है आप लोग इंतज़ार कर रहे हो अपने पर्सन का, वेट कर रहे हो, है ना, वेट कर रहे हो उनके कॉल का, मैसेज का, वापस आने का। लेकिन यहाँ पे क्या है कि कुछ यहाँ पे आपको सॉल्यूशन नहीं दिख रहा है, ठीक। और बातें होनी है लेकिन नहीं हो पा रही हैं, क्योंकि यहाँ पे कार्ड्स क्लियर बता रहे हैं कि चीज़ें सही नहीं चल रही हैं आप दोनों के बीच में, ठीक है। लॉन्ग डिस्टेंस तो है ही, कॉल का वेट चल रहा है, अच्छे से कम्युनिकेशंस नहीं हो रही हैं, बाधाएं आ रही हैं, है ना। यहाँ पे वापस आने का इंतज़ार भी हो रहा है आपका, आपके पर्सन भी कहीं ना कहीं वेट कर रहे हैं और आप भी वेट कर रहे हो, ठीक है। सो आप वेट करके यहाँ पे परेशान हो रहे हो, लेकिन आपने आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि इस रिलेशनशिप में आगे क्या होगा, आगे डिसीज़न क्या लेना है मुझे। देखो यहाँ पे प्यार है, आप जानते हो कि मेरा पर्सन भी मुझसे प्यार करता है, जैसे आप उनको प्यार करते हो वो भी आपको उतना ही प्यार करते हैं, आपको पता है, ठीक। और बातें नहीं हो रही हैं, आप मेन प्रॉब्लम यहाँ पे है कि बातें नहीं हो रही हैं। आप चाहते हो यहाँ पे कि बातें हों लेकिन बातें नहीं हो रही हैं, ठीक। इंतज़ार यहाँ पे नाइट ऑफ पेंटिकल्स, इंतज़ार हो रहा है कॉल का, मैसेज का, जल्द से जल्द बात होने का, है ना, एक्शन लेने का, लेकिन यहाँ पे चीज़ें कुछ नहीं दिखाई दे रही हैं। इस वजह से आप कंफ्यूज हो रहे हो। क्या कंफ्यूज इसलिए हो रहे हो कि आपको पता नहीं चल रहा है कि इस रिलेशनशिप का फ्यूचर है या नहीं है, क्या होगा आगे फ्यूचर में। आप डिसीज़न नहीं ले पा रहे हो, आपको क्लियर चीज़ें नहीं दिख रही हैं। आपको मुझे लगता है कि यहाँ थर्ड पार्टी सिचुएशन है जिसकी वजह से यहाँ पे इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं। थर्ड पार्टी कोई हो सकता है, फैमिली या फिर कोई अदर पर्सन, इनका लॉन्ग डिस्टेंस या फिर इनकी जॉब, इनका करियर, ठीक है। सो ये दिख रहा है और जिसकी वजह से देख रहे हो आप लोग, आप लोग खुद ही, खुद ही डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि क्या करना है इस रिलेशनशिप में, क्या करना है आपको, आप कंफर्म नहीं हो, ठीक। सपने देखे हैं, इंतज़ार भी चल रहा है, लेकिन इंतज़ार के साथ साथ आपको ये लग रहा है कि मुझे मूव ऑन कर लेना चाहिए शायद अब, क्योंकि इतना टाइम वेस्ट करना अब उसके लिए आपको लगता है कि नहीं आ, शायद नहीं आ पाएगा वो, नहीं आ पाएगी वो, है ना। तो कहीं ना कहीं तरीके से आप जानना चाहते हो कि क्या मुझे मूव ऑन कर लेना चाहिए, है ना। सो आपके माइंड में ये सारी बातें घूम रही हैं। चलो देखते हैं कि अब उनकी फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए, ठीक। ये तो फीलिंग्स और ये सिचुएशन देख लिया हम लोगों ने, रिलेशनशिप में क्या कुछ है, क्या कुछ हुआ है। चलो please universe guide me, please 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 guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनके पर्सन की करंट फीलिंग क्या है, please guide me, please guide me. Okay, so यहाँ पे टू कार्ड्स है मेरे पास, यहाँ पे फोर ऑफ पेंटिकल्स है, ओके, और यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल्स है। सो टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। चलो और देखते हैं, प्लीज़ गाइड मी। मेरे पास बार बार टू कार्ड्स ही निकल के आ रहे हैं। ओके, सो यहाँ पे है मेरे पास पेज ऑफ कप्स और यहाँ पे द मैजिशियन. ओके, और देखते हैं cards, please guide me, please guide me, please guide me.
Current feeling please guide me. Ten of wands, okay. So इसको मैं रखती हूँ थोड़ा साइड में ताकि मैं और भी अच्छे से करंट फीलिंग इनकी देख पाऊँ, ठीक है। करंट फीलिंग क्योंकि अच्छे से देखना ज़्यादा बेहतर होता है। सो, मैं और कार्ड्स निकालना चाहूँगी आपके पर्सन की करंट फीलिंग को जानने के लिए, ठीक है। So please guide me. Nine of wands, ten of wands, nine of wands, okay. Bottom of the deck देख लेते हैं और कार्ड्स में ज़रूरत पड़ी तो निकालूंगी, ठीक है। बॉटम ऑफ द डेक है किंग ऑफ कप्स। हम्म सो क्या UNKA DIL NAHI LAGTA AAPKE BINA? देखो यहाँ एरीज लियो सैज भी है मेरे पास, ऐसे यहाँ पे मैजिशियन है। सो मैजिशियन के पास हर चीज़ होता है, तो चारों एलिमेंट्स होते हैं, तो हमारे पास एवरी साइन अवेलेबल है, ठीक है। तो चलो यहाँ रीडिंग स्टार्ट करते हैं। सो देखो क्या UNKA DIL NAHI LAGTA AAPKE BINA, है ना। जैसे कि मैंने कहा कि चैनल हो रहा है मुझे कि UNKA DIL NAHI LAGTA AAPKE BINA। देख रहे हो टेन ऑफ वैंड्स का कार्ड है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान है। ये पर्सन की सिचुएशन कुछ ऐसी है कि फैमिली में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। ये घर के बड़े पर्सन हो सकते हैं, इनके घर में इनके फादर नहीं हो सकते हैं और फादर नहीं होंगे, सो इन पे ज़्यादा बर्डन है, ज़्यादा जिम्मेवारियां हैं। भाई बहन माँ बाप, बाप तो है नहीं, ठीक है। बहुत सारे लोगों के पर्सन के फादर नहीं हैं, ठीक। और यहाँ पे घर की जिम्मेवारियों को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान है ये पर्सन, और परेशानी की वजह से ये पर्सन आपसे बात नहीं करते हैं, ठीक, बातें नहीं हो पाती हैं। और यहाँ पे मेन क्या है ना कि अपनी जिम्मेवारियाँ उठाना, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं उससे हम पीछा नहीं छुड़ा सकते। आपके पर्सन की सोच ऐसी है, ठीक है। इनकी फीलिंग्स हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपनी जिम्मेवारियों से नहीं भाग सकता, मुझे तो ये सारी चीज़ें करनी होंगी, ठीक। और यहाँ पे ये पर्सन थोड़ा मुझे लगता है कि इनके अंदर जो है ना, इनके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इन्होंने दबा के रखी हैं, ठीक है। इनका दर्द, इनकी तकलीफ़, ये कैसा फील करते हैं, कैसे किस चीज़ को मैनेज करते हैं, ये पर्सन बहुत अच्छे से जानते हैं, लेकिन ये अपनी फीलिंग को किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि इनको लगता है कि शायद मेरी मेरी फीलिंग्स को मेरा डर समझा जाए और मुझे ऐसा कहा जाए कि नहीं तुम स्टैंड नहीं लेते हो, तुम नहीं ले सकते, तुम कुछ नहीं कर सकते, है ना। सो इस वजह से ये पर्सन के अंदर है कि नहीं मेरी फीलिंग्स मैं हैंडल कर लूँगा, कर लूँगी, है ना। सो ऐसा भी है। और बहुत ज़्यादा मुझे दिख, दिख रहा है कि ये पर्सन के दिल में डर है, ठीक है, और डर की वजह से ये पर्सन आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, ठीक है ना। हालांकि ये स्टैंड लेने की कोशिश कर रहे हैं कि आपके लिए स्टैंड लें, आपके लिए, आप पे फोकस करें। और देखो परेशान है ये पर्सन, और परेशानी में होकर के भी ये पर्सन आप पे नज़र बनाए हुए हैं। कहीं ना कहीं से सोशल मीडिया से आप लोग जुड़े हो, आप आपको हो सकता है कि इनके बारे में कोई खबर ना हो, लेकिन इस पर्सन के पास हर खबर है आपकी। ये पर्सन नज़र लगाए हुए है आप पे, हमेशा स्पाई करते रहते हैं आप पे, ठीक है। कोई किसी किसी भी पर्सन से रिलेटेड कोई भी पर्सन हो सकता है जो आपकी खबर उस तक पहुंचाता है, उन तक पहुंचाता है, चाहे जिस भी जिस भी यहाँ पे एरिया से हो, मतलब कि जो भी पर्सन हो, आपकी फैमिली मेम्बर हो, फ्रेंड हो, कोई भी हो, लेकिन यहाँ पे ये पर्सन है, आपके बारे में खोज खबर रखते हैं ये पर्सन। नज़रें बनाए हुए कि वही चाहिए, वही चाहिए, वही चाहिए, है ना। सो इनका दिल मुझे नहीं दिख रहा है कि ये परेशानी में आप हैंडल कर पाना, इतनी ज़्यादा बर्डन, इतनी ज़्यादा परेशानियाँ किसी के लिए आसान होंगी होंगी क्या? फैमिली का, जॉब का, अपने प्यार का, है ना, इतना ज़्यादा बर्डन कोई हैंडल कर सकता है क्या अकेले? नहीं हो पाता है ना, बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। सो यहाँ पे ये पर्सन का DIL NAHI LAGTA है AAPKE BINA, क्योंकि अगर लगता तो ये आपको स्पाई नहीं करते, आपके लिए मैनिफेस्टेशन नहीं करते, आपको मैनिफेस्ट नहीं करते, आपके आपको जो हाल में हो आपकी खोज खबर रखना इनके लिए कोई ज़रूरी ही नहीं होता। लेकिन ये पर्सन तो खोज खबर रख रहे हैं आपके बारे में, आप क्या कर रहे हो, कहाँ आते हो, कहाँ जाते हो, किससे बात करते हो, हर एक चीज़ इनको पता होती है। और ये मैनिफेस्ट करते हैं हमेशा, हमेशा चाहते हैं कि जैसा कि मैं चाहता हूँ वो सारी चीज़ें हो जाए हम दोनों के। देखो इस रिलेशनशिप में क्या है ना, यहाँ पे बैलेंस बनाना है, ठीक है, बैलेंस बना के चलना है, क्योंकि इस पर्सन का है कि मैं कुछ भी करूं, कुछ भी करूं, ठीक है, अपने पर्सन को मैं छोड़ नहीं सकता, ठीक। यहाँ पे मैनिफेस्टेशन है, यहाँ पे आ, ये पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि मुझे इक्वल गिव एंड टेक करना होगा, मुझे ऐसे इग्नोर करके अपनी परेशानियों की वजह से उसको परेशान मैं नहीं कर सकता, ठीक है। सो इस इस पर्सन का इस पर्सन का दर्द, इस पर्सन का तकलीफ ये खुद ही दबा रहे हैं, देख रहे हो, ये खुद ही दबा रहे हैं, ठीक है। ये किस दर्द में है, किस तकलीफ में, आपको जानने नहीं देंगे, ठीक है। सो ये कहना चाहते हैं आपसे, चैनल तो हो ही रहा था कि हाँ ये मेरा DIL NAHI LAGTA है तुम्हारे बिना, मेरा भी DIL NAHI LAGTA अब तुम्हारे बिना। तो देख रहे हो ना, दिल लगाने के लिए क्या हो रहा है, मेडिटेशन हो रहा है, फोकस हो रहा है चीज़ों को, शांत रह करके चीज़ें की जा रही हैं कि नहीं हो जाएगा, मैं कर लूँगा, मैं कर लूँगा, है ना। तो वो सारी चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। ये पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा आपको देख करके इनको लगता है कि हाँ ये यहाँ से मुझे पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है, यहाँ से पॉजिटिविटी मिलती है इनको, आपसे पॉजिटिविटी मिलती है, तभी ये पर्सन स्टैंड ले पाते हैं यहाँ पे, ठीक है। बहुत ज़्यादा पॉजिटिव पर्सन, बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी आपसे मिलती है इनको। और अब वो इस रिलेशनशिप को जो है ना खोना भी नहीं चाहते। फोर ऑफ पेंटिकल्स है, ये पर्सन बहुत बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करके रखना चाहते हैं अपने पर्सन को, मतलब आपको, ठीक है। और प्रोटेक्शन ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ मुझे कार्ड्स बताते हैं कि सबसे पहले प्रोटेक्शन ज़रूरी है, ठीक। और आपके लिए बहुत ज़्यादा प्यार है इनके दिल में। देखो कुछ भी कहो, ये पर्सन अपने आप को बहुत संभाले हुए है, बहुत ज़्यादा कंट्रोल किए हुए है। इस पर्सन के अंदर बहुत, कहते हैं ना कि कहने को बहुत कुछ होता है, लेकिन हमारे पर्सन जब हमारे सामने आते हैं ना तो हम उनके, उनको देखकर ही हम अपने सारे दुख दर्द को भूल जाते हैं, है ना। सो वही है आपके पर्सन के अंदर कि नहीं मैं ठीक है, मैं संभाल लूँगा, ठीक है, ऐसे ऐसे है आपके पर्सन की एनर्जी, ठीक। सो मुझे चैनल हो रहा था कि हाँ आपके पर्सन जो है आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, इनका DIL NAHI LAGTA है AAPKE BINA, ठीक है। और ये रियली में आपसे बहुत लव करते हैं, ठीक है। सो चैनल मैसेज मेरा uh, यहीं पे यहीं ख़त्म होता है, ठीक है। सो ये रही आपकी reading. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। जिनको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग लेनी है व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, स्क्रीन पे नंबर शो हो रहा है, सो वहाँ पे आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। So thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Bye bye.